सब्सक्राइब किज़े तुश्यार डिजी चनल को और इस बैल आइकोन को दबा ये लेटेस्ट कार वीडियो सबसे पले देखने के लिए नमस्काया दोस्तों मैं हूँ तुश्यार और लेकर आए हूँ आप ट्लीक नया हो वीडियो जहां दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं सोनी कंपनी का एंड्रोइड इस्टियो सिस्टम साथ इसाथ हम देखेंगे इसमें सोनी कंपनी के डोर स्पीकर्स और इसे करेंगे एस क्रोस कार के अंदर तो देखते रहे हैं मैं साथ यह वीडियो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं यह मेरे पास में सोनी कंपनी का फुल टच एंड्रोइड इस्टियो सिस्टम इस्टियो सिस्टम के डिस्प्ले के मैं बात करूं तो यह आपको 7 इंचिस फु पीचर्स के मैं बात करूँ तो इसमें आप एक USB पोर्ट एक पैन डाइव लगा सकते हैं साथ इसमें आपको Bluetooth की फैसलिटी दी गई है और समय अच्छी बात है दोस्तों यह Android है प्लेयर हैं जिसके थूँ आप प्ले स्टोर से कोई भी अप्लिकेशन डाउनलोड करके उसका स् अल ओवर दोस्तों यह काफी बढ़िया स्टीरो सिस्टम है यदि आप अपनी कार के अंदर एक अच्छा और ब्रांडेट स्टीरो सिस्टम इंस्टॉल करवाना चाहते हैं तो यह Sony कंपनी का AX500 स्टीरो सिस्टम काफी बढ़िया है अभी हम लोग दोस्तों यह स्टीरो सिस मैं इस studio system के touch को भी आपको बताऊंगा और इसके features को भी मैं आपको इसमें वीडियो में दिखाने वाला हूं तो अभी हमारे पास में यह जो sony का जो android studio system है इसके price की मैं बात करूं तो दोस्तों इसका MRP 25,990 रुपीज है यह आपको 20,500 रुपीज में मिल जाता है इसके लब दोस्तों हमारे पास में sony company का स्पीकर है मैं आपको भी बताने वाला हूं वीडियो में साइट में रखा हुआ है मेरे पास में तो दोस्तों यदि आप एक बढ़िया android studio system लगवाना चाहते अपनी कार में तो यह best option है जैसे मैंने आपसे कहा था यह है sony का fb 162e काफी बढ बढ़िया mega base को produce करता है और vocal sound को भी काफी बढ़िया तरीके से यह output में आपको देता है यह two way speaker है sony company का काफी बढ़िया sound के साथ में आपको मिलता है यदि आप अपनी कार के अंदर एक अच्छा branded studio system लगवाना चाहते हैं तो यह sony company का touch studio system और sony company का यह speaker काफी बढ़िया option है इस speaker की मैं बात करूं तो यह आपको 2200 रुपीज के दो सैट आपको यह मिल जाते हैं चलिए अब हम लोग देखते हैं इसका installation as cross car के अंदर तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं यह है मेरे पास में as cross car और इसका भी हम लोग ने सामने का portion लिका लिया है और इसमें हम इंस्टॉल करने वाले हमारा sony company का android touch stereo system तो वीडियो को पुरा देखिएगा दोस्तों इसमें आपको एक frame भी frame भी दिया गया है जिसके अंदर आप stereo system को install कर सकते हैं तो जैसे कि आप देख रहे हैं यह हमारा frame है और frame के अंदर यह हम लोगों ने stereo system को यहां पर install कर दिया है काफी proper fitting इसमें हुई है और इस stereo system के design की मैं बात करूँ तो काफी बढ़िया design है 7 inch का display आपको मिल रहा है बाटम साइट में आपको कुछ बटन जी गई है जिसके थूर आप volume अप डाउन कर सकते हैं और power switch off कर सकते हैं तो एक काफी बढ़िया stereo system आपको यहां पर यह मिल जा जाता है दोस्तों stereo system को install करते वक्त हमेसा ध्यान रखिएगा कि coupler का इस्तिमाल करें और स्कॉच किप का इस्तिमाल करें जिससे आपकी company की जो wiring है उसकी warranty नहीं जाती है जैसे कि मैंने आप से कहा था है doors पे हम लोगोंने sony company का जो extra base 260 watt का speaker यहां पर install कर लिया है और साथी सा हम लोगोंने touch screen भी install के लिया है तो यहां पर आप देखें काफी proper fitting के साथ में हमारा speaker install हो चुका है और यह हमारा जो sony company का android studio system है उसकी भी fitting properly यहां पर s cross car में हो चुकी है और यहां पर display का on करने के बाद में यहां पर कुछ manual guides आपको मिल जाती है और यह custom sound setting भी आपको यहा सकते हैं अपने हिसाब से तो touch काफी बढ़िया है दोस्तो look wise भी काफी बढ़िया दिख रहा है यह sony का android studio system इसके टच की बात करें तो काफी बढ़िया smooth touch के साथ में आपको मिल जाता हैं साथी साथ इसके अंदर आप reverse parking camera को भी install करवा सकते हैं जिसका view आपको इस studio system में मिल सकते हैं तो इसमें connection दे सकते हैं यह अलग से भी आप steering wheel controls का connection इसके थूप दे सकते हैं तो यह काफी बढ़िया आपके पास में android studio system में sony company का touch काफी बढ़िया है और इस bluetooth USB camera reverse parking camera facility आपको इसके अंदर मिल जाती है और इसके अंदर आपको दो USB port दिये गया है जिसमें आप द इसके अंदर आपको mic मिल जाता है जिसके थूआप hands-free calling कर सकते हैं यह जो android studio system है इसमें आपको कुछ manual guides आपको दिखने को मिल रही है जैसे कि यहाँ पर आपको extra base के यहाँ पर facility डी गई है multi codex support यहाँ पर दिया गया हुआ है आपको साथ जी साथ two input USB port इसमें दिया गया है rapid charging का support इसमें दिया गया है apple car play के through आप इसे connect कर सकते हैं inbuilt navigation इसमें आपको दिया गया है captive touch screen panel आपको यहाँ पर मिल जाता है और काफी शानदार sound की quality यह आपको यह android studio system दे देता है तो यदि आप अपनी कार के अंदर एक अच्छा और branded company का studio system लगाना चाहते हैं तो यह best option है तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा मुझे comment करके लिए जरूर बताएगा मिलते हैं इसी next video के साथ में तब तक के लिए good bye